मेरा नाम है अर्पित मंगल और आज बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पे एक ऐसे प्रोडक्ट पे जो सिर्फ मात्र दो रुपय का आता है और वो आपको फैट बन करने के साथ साथ आपको प्री वर्काउट भी सर्व होता है बेसिकली आपको वर्काउट या कोई भी से पहले अस्ति एक आपको एनरजी भी देता है आई नो बहूत सारे यूट्यूबर्स ने इसके ऊपर आर्रेड़ी बहुत सारे विडियो बना रखे हैं दो रुपय का ξसा तो इतना आसान है दो रुपय में इस J7 बन करना मतलब फिरतो को खुई भी सखाँ और कोई पीजा खाएगा बरगर खाएगा कुछ भी खाएगा और फिर वो दो रूपय का प्रोड़क्ट खरीद के दुकान पर या कहीं से भी उसको खा लेगा और कहेगा मैंने तो फैट बन कर लिया तो गैस सबसे पहले बताता हूँ आपको इस प्रोड़क्ट के बारे में कि मैं किस प्रोड़क्ट की बात कर रहा हूँ तो वो प्रोड़क्ट है ये Nescafe की कॉफी या कोई भी ब्रैंड की कॉफी जो एक दो रुपय के सैशे के रूप में भी आती है तो guys बताऊंगा आपको कि क्या इतना आसान है इन coffee sachet से आपका fat burn करना अगर इतना ही आसान होता तो आज इंडिया में हर कोई fit होता हर कोई राशन के दुकान पे 2 रुपए की sachet लेके खा लेता और fat burn होया था तो guys इस video का basically purpose है आपको सही से educate करना कि कैसे आपको इस product का use करना है कितनी मात्रा में use करना है इसे कब लेना है क्यों लेना है कब छोड़ना है किसके साथ इसको लेना है ताकि आप अच्छे से इसका इस्तमाल कर सके fat loss कर सके तो सबसे पहले बताता हूं guys कि इसमें content क्या है इसमें जो content होता है coffee session में वो basically caffeine होता है तो जी हाँ guys caffeine जरूर आपको help करता है fat loss में और आपको support करता है आपके workout में energy के लिए तो सबसे पहले आलेंगे कि caffeine होता क्या है तो एक चीज़ बताता हूं आप लोग को guys कि caffeine कोई food नहीं है नहीं कोई supplement है caffeine is a psychotic drug जी हाँ guys caffeine एक legal psychotic drug है ये band drug नहीं है ये legal drug है और बहुत सारी medicines में caffeine मिला जाता है जैसे आपके सर्दी और खासी की दवाईयों में भी caffeine मिला रहता है अगर कोई mental disorder की बिमारी सफर कर रहा है तो उस mental disorders की medicines में भी caffeine मिला जाता है बहुत सारे depressions की दवाईयों में भी caffeine मिला जाता है यहां था कि anesthesia जो doctor anesthesia देते हैं किसी भी छोटे या बड़े operation से पहले ताकि आपको pain महसूस ना हो उसमें भी caffeine मिला होता है और बहुत सारी दूसरी pain killers में भी caffeine मिलाते हैं तो जी हां guys ये एक legal drug है जो कि medicine से मिलाते हैं और ये सारे drugs legally medical stores पे available होते हैं जो कि किसी भी physician के recommendation पे इसको जो person किसी भी बिमारी से सफर कर रहा होता है वो इसे लेते हैं केफीन का source क्या है guys? केफीन बहुत सारे plants की पत्तियों से obtained होता है in fact ये cola nuts जिससे आपके soft drinks बनते हैं उसमें भी caffeine होता है cocoa powder जिससे आपके chocolates बनते हैं उसमें भी caffeine होता है and one of the most popular source coffee beans उसमें भी caffeine होता है तो ये थी एक छोटी सी information caffeine के बारे में अब बताऊंगा कि caffeine कैसे आपको help करता है fat loss में तो guys एक चीज़ समझे है कि आपकी body में दो तरह के receptors होते हैं एक होता है alpha receptors और एक होता है beta receptors तो जो alpha receptors होते हैं guys वो हमारी body में as a bad guys काम करते हैं जी हां guys alpha receptors are act as a bad guys in our body alpha receptors क्या करते हैं हमारी body में ये जो fat है उसको trap करके रखते हैं हमारी body में ये हमारे body में fat को trap करके रखते हैं कैद करके रखते हैं जिससे हमारा fat बाहर निकल के burn नहीं हो पाता whereas जो beta receptors होते हैं ये हमारी body में as a good guys act करते हैं ये क्या करते हैं कि ये हमारी body से fat को बाहर निकालते हैं ताकि fat energy के रूप में burn हो जाए और आप अपनी body से inches और fat lose कर पाएं तो जब भी आप caffeine consumption करते हैं caffeine क्या करता है? caffeine beta receptors को activate कर देता है जिससे beta receptors fat को release करते हैं आपके body में से और वो fat energy में burn हो जाता है और आप fat lose कर लेते हैं तो इस तरह से caffeine help करता है आपको fat lose में but guys एक चीज़ का ध्यान हमेशा रखे जितने भी supplements होते हैं जितने भी आप supplements लेते हैं या caffeine products लेते हैं या कोई भी fat burner product लेते हैं अगर आप एक अच्छे diet plan में हैं एक calorie deficit stage में हैं तो caffeine आपको ज़रूर और ज़रूर help करेगा आपके fat loss में एक example लेता हूँ guys अगर आपका aim है muscle gain करना और आप natural food से protein नहीं obtain कर रहे हैं आप एक अच्छे diet plan पे नहीं हैं तो जितने brand के चाहे whey protein ले ले जितना whey protein ले ले वो फायदा नहीं करेगा यह supplements होते हैं यह add-ons होते हैं तो जी हाँ अगर आप एक अच्छे diet पे हैं और आप caffeine का support ले रहे हैं तो आप ज़रूर fat loss कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं वो सारा scientific procedure मैंने आपको already बता दिया है अब बात करेंगे कैसे caffeine help करता है आपको energy देने में किसलिए caffeine बहुत सारी supplement companies अपने pre-workout supplements में भी मिलाती है energy drinks में इसको मिला जाता है ताकि आपको ज़्यादा energy मिले तो guys caffeine basically क्या करता है pre-workout के लिए उसके लिए मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि हमारी body में adenosine पाय जाता है adenosine basically क्या करता है आपके body में वो एक alas का महौल पैदा करता है alas का environment create करता है adenosine basically एक sleep का environment create करता है आपके body में जिससे आपको alas आता है आपको मन करता है कि मैं लेट जाओं, बैठ जाओं, सो जाओं, बड़ कुछ काम ना करे, बड़ जब भी आप caffeine consume करते हैं, तो वो क्या करता है, वो adenosine के action को block कर देता है, जी हाँ guys, caffeine adenosine के action को block कर देता है, और the moment ये adenosine के action को block कर देता है, तो आपको basically ये आलस के महौल से बाहर निकाल देता है, इसी लिए caffeine जब भी आप जिम से पहले लेंगे, तो आपका mental focus बढ़ जाएगा, आपकी alertness बढ़ जाएगी, और आपकी physical strength में बहुत improvement होगा, तो guys yes, caffeine अगर आप pre-workout लेते हैं, तो ये आपको mentally alert कर देता है, और आपका physical strength improve हो जाता है, चाहे वो कोई भी physical sports हो, चाहे आ आप hockey खेलने जा रहे हो, cricket खेलने आ रहे हो, फुटबॉल खेलने जा रहे हो, या आप जिम में exercise करने आ रहे हो, अगर आप caffeine का consumption करते हैं, अपने कोई भी sports ये exercise से पहले, तो ये आपके body से आलस भगा के, आडिनो साइन के action को block करके, आपको energy देता है, और आपकी performance, आपकी weight lifting capabilities improve हो जाती है, तो guys, physical sports के अलावा mental sports, जैसे है कि chess खेलना, उसमें भी caffeine आपको काफी support करता है, आपकी performance improve करके, तो guys, ये थे caffeine के दो major benefits, body building और sports point of view से, अब बात करेंगे caffeine के side effects के बारे में, तो guys, सबसे पहले जाने कि caffeine की safe dosage क्या है, तो guys, अगर आप पूरे दिन में caffeine का consumption सिर्फ 200 से 300 mg रखते हैं, और दूसरा, caffeine को सोने से 6 घंटा पहले छोड़ देते हैं, तो caffeine का कोई भी side effects, कोई भी disadvantages नहीं है, इसके फायदे ही फायदे हैं, बट अगर आप इस limit को cross करते हैं, अगर आप 200 से 300 mg पर डे से जादा caffeine का consumption करेंगे, सोने से 6 घंटा पहले caffeine नहीं छोड़ेंगे, तो इसके number of side effects, number of disadvantages है, मैं आपको दाता हूँ, वो कौन से हैं? तो number one, जो की बहुत जादा major disadvantage है, वो है insomnia, मतलब अगर आप caffeine का जादा consumption करेंगे, तो caffeine आपको सोने नहीं देगा, आप राद भर सो नहीं पाएंगे, आपको बहुत restlessness लगेगी, अगले दिन जब आप उठेंगे, तो क्योंकि यह 25 सो नहीं पाएंगे, आप basically बहुत ही आल दूसरा बहुत बड़ा disadvantage यह है कि caffeine का बहुत लोगों को addiction हो जाता है, जी है guys, अगर आप जादा coffee consume करेंगे, तो आपको caffeine का addiction हो सकता है, इसमें क्या होता है guys, कि अगर आप उठेंगे और आप coffee नहीं पीए पूरे दिन में, तो आपको ऐसा लगता है, मतलब आपको अच्छ करेंगे, जिससे बहुत सारे side effects हो सकते हैं, तीसरे side effects की बात करते हैं, तो caffeine जादा consumption होने से आपको headache हो सकता है, चौते disadvantage की बात करते हैं, तो वो है कि जादा caffeine consume करने से आपको acidity भी हो सकता है, पांचवे side effects की बात करेंगे, तो caffeine अगर आप जादा consume करेंगे, तो आपको dehydration भी हो सकता है जी हां गाइस केफीन आपकी बाड़ी से salt और water आपकी बाड़ी से withdraw कर देता है जिससे आप dehydration stage में भी जा सकते हैं बात करते हैं छटे disadvantage की तो ज्यादा excess केफीन कंजम्शन से आपको heart palpitations, abnormal heart rhythm भी आपको हो सकते हैं तो guys ये थे कुछ disadvantages, केफीन के बारे में दो चीज रिपीट करूँगा अगर आप केफीन कंजम्शन के दाइरे में रहेंगे, अगर आप 200-300 mg per day ही केफीन कंजियूम करेंगे और इसको सोने से 6 घंटा पहले आप छोड़ देंगे, तो केफीन का कोई भी side effects नहीं है ये आपको support ही करेगा fat loss और pre-workout में, अगर आपने इसे एक well balanced, एक calorie deficit stage के साथ अगर आपने केफीन का support लिया तो, तो guys I hope आपको ये चीज समझ में आये होगी कि केफीन कैसे काम करता है, आपको इसे कितना लेना है, कब लेना है एक चीज मैं बार बार repeat करूँगा guys, दो रुपए के सैशे में कोई ऐसा जादू नहीं है कि वो आपका fat burn करेगा आप undescend कुछ भी भचीड के कुछ भी खा के केफीन का consumption करके fat burn नहीं कर सकते हैं, पहले अपनी diet को अच्छा रखें, उसके बाद केफीन का support लें और आपका fat loss हो गई होगा तो guys, ये थी मेरी information केफीन के उपर, आपने केफीन डोजेज का भी ध्यान रखें, एक चीज आपको और बताता हूँ कि एक 200 ml filter coffee में 90 mg केफीन होता है और एक 60 ml espresso shot में 75 mg केफीन होता है ये figures आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि maximum low coffee का consumption as a beverage करते हैं, तो guys, I hope ये figures आपको help करेंगे आपके coffee के consumption के dosage को track करने में, limit में रहें, limit में रहें, फायदा ही फायदा होगा, चाहे muscle building हो या fat loss हो All right guys, तो देरिक इस बात की, please like करें इस वीडियो को, subscribe करें मेरे चैनल को, instagram करें मुझे follow करें, please guys share करें मेरे वीडियो को, बहुत फैला हैं, ताकि मुझे भी motivation मिले, ऐसे और facts आपके सामने लाने में, और scientific वीडियो बनाने में, और आप एक better और healthy जिंदगी जीप है, All right guys, take care, be healthy, see you in my next video.